बियार की कठ्यार में कुद्रत का करिस्मात देखा गया है इस करिस्मा को देख लोग कल्यूक में भगबान के अबतार रूप को मानने लगे है कुद्रत की करिस्मा कठ्यार सदर स्पताल के परसूता भिवाग में नवजाद बालक के जन्म को देख बताय जाता है जहां कठ्यार जिली की मुफसर इलाके के हफला गंज गाउं से आई एक माने परसब के दुरान चार हांथ चार पैड के स्वस्त बालक को जन्म दिया है अध्भुत बालक और मा दोनों ही स्वस्त हैं बालक की पिता राजुसाह ने कहा कई बार कराया था अल्ट्रासौंट अल्ट्रासौंट रिपोर्ट में इन कठिनाईयों की नहीं की गई थी कोई जिक्र अब नवजात बालक की इस्तती है क्रिटिकर पश्च्य मंगाल का हूँ रहने वाला हफ्लागंस इलाके में है पत्नी का घर कठ्यार सदैर स्पताल की चिकिस्तक डॉक्टर ससिक किरन ने कहा इसे अध्भुत बालक नहीं फिजिकली दिप्यां कहेंगे तो यह हुआ है इसलिए कि मदर में कुछ कमी होगी या फिर ट्वीनिंग के समय में ऐसे होता है कि अगर ट्वीन प्रेग्नेंसी है उसमें कुछ अबनॉर्मल्टी होती है जो अर्ली स्टेज में अगर डिटेक्ट हो जाए तो हम लोग टर्मिनेट कर देते हैं तुरंसे बे गर्वाबस्ता ये गर्वधारन के द्वान किसी कार्ण बस ऐसा बड़ा बालक जन्म हुआ है जिसे ऑपरेशन कर परसुता के सरीर से बहर निकला गया है अगर गर्वाबस्ता में इसकी जानकारी हम सबों को होती तो इसे रिमूब कर दिये होते वह ये अस्पताल में इस न कंग को रॉट आ कंगा कंग कर दhésitez। अधिन थोड़े रहे जो आई बच्चाच आई बच्चाच के अधिन बच्चाच चाटता हाथ रहे जो तो तग वहां चीए जो दो तीन बाद करवाए ठीक है फिर भी तो कुछ पता नहीं कि तो जो पता नहीं है प्रवाइब कुछ नहीं बताया कि किसे बार परवाए थे साथ तीन बार परवाए लेकिन अज जब दिलेवरी हुआ तो कैसा बच्चा होगा चालगो पैर है चालगो आथ है जो सबस्छाइब कर दो अब क्या ना में राजू साहाथ बच्चे का पिता आती है और अधर बंग बंगाल में कहां से रखवा और इनका माइके कहां है अब अब लागान में रखवा नहीं है यह उसका मामा है ठीक बेन्पी नियोज के लिए कधिहार से संबाद्धा था रतन कुमार की रिपोर्ट